Hello friends, welcome to study cafe. दोस्तो, G20 Summit के बाद दिल्ली में 13 अक्टूबर को दो दिवसी P20 सिखा सम्मेलन का उडगाटन प्रधान मंत्री नरेंदमोदी ने किया. प्रधान मंत्री नरेंदमोदी ने दिल्ली में 90 P20 सिखा सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि यह सिखा सम्मेलन दुनिया की संसदी प्रधाओं का महा कुम्ब है. तो दोस्तो, सबसे पहले जानते हैं कि P20 आखिर है क्या. P20 Summit है, G20 से जुड़ा हुआ है. G20 में सामिल तमाम देशों के संसदों के प्रिसाइडिंग ओफिसर इस बैठक में सामिल होते हैं. इसके अलावा, आमंत्री देशों के प्रिसाइडिंग ओफिसर भी इस सालेते हैं. भारत की संसद की अध्यक्षता में G20 देशों के संसदों के अध्यक्ष तमाम मुद्दों पर चर्चा करेंगे. हर साल G20 के बाद ये P20 बैठक होती है. इस बार भारत इसकी मेजबानी कर रहा है. तो दोस्तों, आगे बात करते हैं कि कारिक्रम में 25 देशों के प्रिसाइडिंग ओफिसर और G20 सदस्य देशों के 10 डिप्टि स्पीकर सामिल हुए हैं. हाला कि खालिस्तान विवात के बीच कैनेडा की स्पीकर रेमेडे गैगरे कारिक्रम में नहीं आएं. प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 डेशों के सदस्य के स्पीकर और संसदी प्रतिन्धी मंडल के सिखर सम्मेलन में कहा कि G20 की अधिक्षता से पूरे साल भारत में गत्विधियां होती रही. भारत का चन्रमा पे उतरने की सफलता ने चस्न में और चार्चांद लगा दिया. दोस्तो, नवे G20 संसदी अधिक्ष सिखर सम्मेलन में प्रधान मंत्री मोदी ने कहा कि अगले साल भारत में फिर एक बार आमचुनाओं होने जा रहा है. मैं P20 सिखर सम्मेलन में आए आप सभी प्रतिनिधियों को अगले साल होने वाले आमचुनाओं को देखने के लिए अग्रिम निमंत्रन देता हूँ. भारत को आपकी फिर से मेजबानी करने में बहुत खुसी होगी. प्रधानमंत्री नरेंदमोदी ने कहा कि आतंकवाद को लेकर हम सभी को सक्ति वरतनी होगी. आतंकवाद की परिभासा को लेकर आमसहमती ना बन पाना बहुत दुखत है. आज भी यूवन इसका इंतजार कर रहा है. दुनिया के इसी रवईया का फायदा मानवता के दुस्मन उठा रहे हैं. दुनिया भर के प्रधानमंत्री नरेंदमोदी ने कहा कि यह सम्मिट एक प्रकार से दुनिया भर के अलग-अलग संसदी प्रथाओं का महाकुम्भ है. आप सभी प्रतिनिधी अलग-अलग संसदी कारिश्यली के अनभवी हैं. आपको इतने सम्मिट लोक्तांत्र अनभव के साथ भारत आना हम सभी के लिए बहुत सुख़त है. Thank you so much guys for watching the video. Like, share and subscribe the channel. Thank you so much.